तो बच्चों इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के chapter number eight introduction to trigonometry की एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें दिया है if tan A plus B equal to root three and tan A minus B equal to one upon root three. अगर टेन ए प्लस बी की वैल्यू रूट थ्री है और टेन ए माइनस बी की value one upon root three है और ए प्लस बी क्या है, कोई एंगल है जीरो से बड़ा और 90 के इक्वल भी हो सकता है लेकिन 90 से छोटा होगा। यहाँ पर इक्वल का साइन तो लगाया नहीं है, ग्रेटर देन का साइन है ए प्लस बी के पास, मतलब वो जीरो से कैसा होगा, बड़ा और 90 से छोटा भी हो सकता है और 90 के इक्वल भी हो सकता है। वो चीज हमें चेक करनी है। और ए एंगल की जो वैल्यू आएगी वो बी से क्या होगी, बड़ी, और हमें बताना है कि ए और बी एंगल क्या क्या है ये बताइए। तो बिल्कुल सेम हमारा एग्जाम्पल नंबर एट था, बिल्कुल सेम। एग्जाम्पल नंबर एट में क्या था, यहाँ पर हमें दे रखा था sine A minus B equal to one upon two और cos A plus B equal to one upon two. फिर जैसी कंडीशन इसमें दी है ऐसी इसमें दी थी और इसमें भी हमने ए और बी की वैल्यू निकाली थी, इसीलिए मैं कहता हूँ एग्जाम्पल बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर आपको जैसे यहाँ पर आपने चेक करी थी कि ये वन अपॉन टू साइन में किसकी वैल्यू होती है, इधर ये वन अपॉन टू कॉस में किसकी वैल्यू होती है, ऐसे ही आपको इस वाले में चेक करना है कि ये जो रूट थ्री है ये टेन में किसकी वैल्यू होती है, one upon root three tan में कितने डिग्री की वैल्यू होती है। फिर कंपेयर करके वहां से दो इक्वेशन बनेंगी, एक ए प्लस बी के इक्वल वाली, एक ए माइनस बी के इक्वल वाली, और फिर उनको सॉल्व करके हम ए और बी की वैल्यू को निकाल लेंगे। तो इसके अंदर सबसे पहले आपको क्या करना है, हमें क्वेश्चन के अंदर दे रखा है कि tan A plus B equal to क्या है, रूट थ्री। तो ए प्लस बी क्या है, ए प्लस बी एक एंगल होगा और ए प्लस बी की जो वैल्यू आएगी वो आप पहचान कैसे करोगे, देखो रूट थ्री की जो वैल्यू होती है टेन में कहां पर होती है, सिक्सटी डिग्री, तो ए और बी को प्लस करके पता है सिक्सटी डिग्री आ रहा होगा, ये चीज हमें दे रखी है। तो tan A plus B equal to, अब ये देखो टेन में रूट थ्री कहां पर वैल्यू होती है, तो देखो टेन ये वाला पूरा का पूरा ब्लॉक आपका टेन का, तो टेन में रूट थ्री कहां पर है, सिक्सटी डिग्री पर है रूट थ्री। तो यहां पर आप इस रूट थ्री की जगह पर क्या लिख सकते हो, टेन सिक्सटी डिग्री। तो जब आप इन दोनों को कंपेयर करोगे तो कंपेयर करके हम कह सकते हैं कि ए प्लस बी किसके इक्वल होगा, सिक्सटी डिग्री के। जैसे tan A plus B tan sixty के इक्वल कब हो सकता है, जब ए प्लस बी की वैल्यू क्या हो जाए, सिक्सटी डिग्री। तो यहां से हमारे पास आ गया A plus B equal to sixty degree. ये मान लीजिए अपनी हो गई इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ऐसे ही अब दूसरा दे रखा है हमारे पास tan A minus B equal to one upon root three. अब इसमें लगाते हैं tan A minus B equal to one upon root three. तो अब one upon root three tan में कितने की वैल्यू होती है, कितने डिग्री की, ये चीज निकालो। तो ये हो गया tan A minus B equal to tan thirty degree.
ठीक है, टेन में वन अपॉन रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है, वन अपॉन रूट थ्री होती है टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू। तो यहाँ से हमारे पास टेन थर्टी को जब हम टेन ए माइनस बी के आ, सामने कंपेयर करेंगे तो वहां से ए माइनस बी की वैल्यू कितनी आएगी, तो आप लिखोगे by comparing A minus B equal to कितना आया थर्टी डिग्री। और ये हो गई अपनी कौन सी इक्वेशन, इक्वेशन नंबर सेकंड। ठीक है, अब इन दोनों इक्वेशन को या तो ऐड कर लो या सब्ट्रैक्ट कर लो या एलिमिनेशन मेथड लगा लो, वो आपकी मर्जी है। अगर आप ऐड करते हो तो बी कट जाएंगे, अगर आप सब्ट्रैक्ट करते हो तो ए कट जाएंगे। एलिमिनेशन मेथड लगा लेते हैं या ऐड कर दूं, चलो ऐड कर देता हूं। Adding equation number first and equation number second. तो प्लस कैसे होते हैं, एलएचएस में एलएचएस प्लस होता है, मतलब ए प्लस बी में क्या प्लस करेंगे, ये ए प्लस बी में प्लस करेंगे हम ए माइनस बी। और आरएचएस में आरएचएस प्लस होता है, मतलब 60 में क्या प्लस हो जाएगा 30 डिग्री। तो यहाँ ये प्लस का बी और माइनस का बी तो कैंसिल हो गए, ए और ए कितना हो गया टू ए, और इक्वल टू सिक्सटी और थर्टी कितना हो गया नाइन्टी डिग्री। तो ए की वैल्यू आ गई नाइन्टी अपॉन टू, टू से जब नाइन्टी को कैंसिल आउट करेंगे तो कितना आएगा फोर्टी फाइव डिग्री। तो ए की वैल्यू अपने पास आ गई फोर्टी फाइव डिग्री। अब ये जो वैल्यू है इसको कोई सी एक इक्वेशन में पुट कर दो, चाहो तो इसमें पुट कर दो, चाहो तो इसमें पुट कर दो, वो मर्जी आपकी। तो हम पुट कर देते हैं चलो फर्स्ट में। तो आप लिखोगे कि पुट कर रहे हैं हम a equal to forty five degree in equation number first. तो फर्स्ट इक्वेशन थी अपनी a plus B equal to sixty degree, a की जगह पर रख दो forty five plus B equal to sixty degree, ये फोर्टी फाइव प्लस का इधर आएगा तो माइनस का, और जब फोर्टी फाइव माइनस करोगे सिक्सटी में से तो कितना आएगा फिफ्टीन डिग्री। और देखो क्वेश्चन में भी इसने यही बताया था कि ए की जो वैल्यू है वो बी से कैसे आनी चाहिए, बड़ी, तो ए की वैल्यू बी से हमारी बड़ी ही आई है। और साथ में देखो इसमें ये भी तो चीज़ थी कि अगर ए और बी की वैल्यू को हम प्लस करें तो ए और बी को प्लस करके कितना आ रहा है सिक्सटी डिग्री है, और टेन सिक्सटी की ही वैल्यू रूट थ्री होती है। इन दोनों का अगर हम डिफरेंस निकालें तो कितना आएगा टेन थर्टी, और टेन थर्टी की value one upon root three होती है। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, बिल्कुल सेम था आपका एग्जाम्पल नंबर एट। दोनों क्वेश्चन बिल्कुल सेम से हैं, इनको ध्यान से कर लेना क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है। अगर इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना। और बाकी क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर।